ब्यस्पी सुप्रिमो मायवती ने आज एहम बैठक बुलाई है उपचुनाव के नतीजों के बाद मायवती ने पहली बैठक बुलाई है तो आपको बता दे कि जिस तरह से उपचिनाव के नतीजे रहे हैं उस लिहाज से आज की बैठक कापनी एहमानी जारे है वस्पा सुप्रेमो मावती की तरह से ये बैठक बुलाए गई है उप्चुनाफ के नतीजे के बाद मायवती नहीं पहली बैटक बुलाई इस बैटक में प्रदेश अध्यक्ष सभी जोन इंचार्ड पददिकारी शामल होंगे कयास लगाए जोरे के संगठन इससर पर बीएसपी सुप्रीमों मायवती फेर बदल कर सकती है तो जिस तरह के नतीजे उप्चुनाफ में रहे हैं और 2022 का जो टागेट है वो कही न कही तमाम पार्टियों के तरफ से यूपी में देखा जा रहा है और इस लिहास से आज की ये जो बैठक है वो काफी है मानी जा रहे है तो बीएसपी सुप्रीमों मायवती ने ये बैठक बुलाई है और माना जा रहे कि मायवती संगठन सर पर कोई फेर बदल यहां पर कर सकती है और इसके पीछे के जो आधार है वो कही ने कही उप्चुनाव के नतीजे रहेंगे तो प्रदेश अध्यक्षे जॉन चार्ज के अधिकारी जो है वो इस बैठक में मौजूद रहेंगे तो जहां जिस तरह से नतीजे आए हैं उनको लेकर जो समिक्षा यहां पर की जाएगी तो साथ ही ये भी माना जा रहे कि संगठन सर पर मायवती की तरफ से जो बड़ा पेर बदल है वो किया जा सकता है